नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा कि व्यापमं ने एक नया प्रेस विज्ञप्ति जारी किया है। परीक्षा तिथि 22 तारीख निर्धारित की गई है। ये जो है इसके बारे में हम बातचीत करने वाले हैं, साथ में ADEO भर्ती पर हम बातचीत करने वाले हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण आज जो व्यापमं का प्रेस विज्ञप्ति जारी किया है हम उस पर बातचीत कर लेते हैं सबसे पहले। तो देखिए, व्यापमं का जैसा कि आप लोगों ने देखा था कुछ दिनों पहले व्यापमं ने जो है टाइम टेबल जो है वो अपना प्रवेश परीक्षाओं का टाइम टेबल है वो निर्धारित कर दिया गया था। उसी सिलसिले में आज व्यापमं ने बी बी टेक और बोलना चाहिए food technology, B tech dairy technology, diploma in dairy technology, B pharma, D pharma, इसके लिए सीधी सी बात है ऑनलाइन आवेदन जो है आज से प्रारंभ हो चुका है। अगर हम बात करें इसकी जो परीक्षा तिथि है 22 मई 2022 को रखा गया है, दिन रविवार है, जहां पे प्रथम पाली में पीईटी होगा 9 से 12 और द्वितीय पाली में पीपीएचटी होगा 2 से सवा पाँच बजे तक। ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रारंभिक तिथि आज से ही है और इसकी अंतिम तिथि है एक, मतलब एक मई तक इसकी अंतिम तिथि है। इसके बाद परीक्षा केंद्र यहाँ पे 28 जिला मुख्यालयों में रखा गया है। निश्चिंत रहिए, पहली बात आपको छत्तीसगढ़ के मूल निवासियों को इसमें फीस नहीं लगेगा और आप आज से फॉर्म भरना चालू कर दीजिएगा जिनको ये प्रवेश परीक्षाओं में भाग लेना है। अब देखिए, व्यापमं आज से बोलना चाहिए प्रवेश परीक्षाओं में लगा चुका है और इसके बाद 19 जून तक इसकी पूरी परीक्षाएं होंगी। अब अगर बहुत सारे लोगों का एक निगेटिव थॉट ये है कि उनका ये कहना है कि क्या जून के बाद ही वैकेंसी आएगी, तो देखिए मेरा उनका उनसे यही कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। मई में आपकी वैकेंसी आ सकती है और जून में आपका 19 जून के बाद एग्जाम लिया जा सकता है। कारण क्या है? कारण यह है कि आपकी जो भर्ती है वो बहुत सारी है और सबसे महत्वपूर्ण भर्ती जो अभी 24 अप्रैल को होने वाला था संयुक्त भर्ती, उसका एग्ज़ाम लेना, तो उसका एग्ज़ाम आपकी जैसी ही प्रवेश परीक्षाएं खत्म होगी सबसे पहले उसी का एग्ज़ाम लिया जाएगा, याद रखिएगा। इसके अलावा भी संयुक्त भर्तियाँ बहुत ज़्यादा, मतलब हर 2-3 महीने में आपको संयुक्त भर्ती देखने को मिलेगी। और दूसरी बात, इसमें आ, फीस का सवाल ही नहीं उठता, तो ये अच्छी बात है कि व्यापमं जितने बार निकालेगा आपको उतने ज़्यादा अवसर मिलेगा इस भर्ती परीक्षाओं में बैठने का। तो ये चीज़ें हो गई आपके व्यापमं की। इसके बाद एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना कि ADEO भर्ती, तो देखिए ADEO भर्ती एक सौ बयानवे पदों पर विभागीय सूत्रों के हवाले से खबर है कि आने वाली है। इसके लिए राज्य शासन को लेटर चला गया है और उसके बाद आप देखेंगे कि इसमें जो परीक्षा है या इसकी पूरी प्रक्रिया है मिनिमम 3 से 4 महीना लगेगा, ऐसा बताया गया है विभागीय सूत्रों के हवाले से। तो यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोगों के पास मिनिमम 3 से 4 महीना है। ADEO का आप लोगों को सिलेबस मैंने कई बार दिखा दिया है और कई बार मेरे टेलीग्राम चैनल में भी आपको बता दिया है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ का यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। छत्तीसगढ़ का आप, आपके पास नोट्स होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साथ में हिंदी का भी नोट्स होगा आपका, या फिर नहीं भी है तो मैंने आपको हिंदी का बुक और छत्तीसगढ़ का कहाँ से पढ़ना है वो पूरी चीज़ें आपको बता दी गई है।
इसके बाद बहुत ही महत्वपूर्ण है जो डिपार्टमेंटल है। देखिए, पंचायती राज भी आपको आराम से उसका नोट्स आपको अवेलेबल होगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है। अब डिपार्टमेंटल वाला जो तीस तीस नंबर का है, जहाँ पे आजीविका संबंधित योजनाएँ और ग्रामीण विकास की योजनाएँ, जो कि साठ नंबर का है, इसमें बहुत सारे लोग जो है इधर उधर बोलना चाहिए बहुत सारी चीज़ें जो काम की नहीं है वो सब पढ़ देते हैं और जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ही बेकार है। आपको अभी स्मार्ट स्टडी करना है क्योंकि बहुत सारी बुक्स आती है इस बोलना चाहिए योजनाओं से संबंधित। आपको पढ़ना क्या है ये आपको तब पता चलेगा, या तो आप पिछला पेपर देखेंगे, उसका पेपर मैंने आपको टेलीग्राम चैनल में डाल दिया है, या आप एनालिसिस करेंगे, या तो आपको विभागीय जानकारी होगी तभी आपसे ये जो क्वेश्चन है वो बनेंगे। तो यहाँ पे इतना सब तामझाम से अच्छा है कि आप किसी का 2017 में अगर ADEO में सिलेक्शन हुआ है तो उनके पास जाके थोड़ा सा ज्ञान ले लीजिए, या किसी अन्य कोचिंग संस्था से थोड़ा बहुत ज्ञान ले लीजिएगा, जिससे आपको थोड़ा सा ज्ञान लेने के बाद अगर आप फिर पढ़ने बैठेंगे तो आपके जो बुद्धि में फटाक से घुसेगा जो भी चीज़ें और बहुत देर तक जो है वो आपको याद रहेगी। इसी कड़ी में हमारे द्वारा भी जो है ऑनलाइन क्लास जो है ऑनलाइन बताना चाहूँगा, इसका जो डेमो क्लास है मैं अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दिया हूँ, आप उसका डेमो देख सकते हैं कि किस प्रकार से है। उसका जो देखिए यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि खुद के नोट्स तैयार करिएगा। आप सभी को मैं यही कहूँगा खुद के नोट्स बनाइएगा, चाहे वो आर्थिक सर्वेक्षण की बात हो या पंचायती राज की बात हो। इससे होगा क्या कि आप जब परीक्षा दिलाने जाएंगे तो आपको, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो आपको उस प, उस पन्ने उस पन्ने का पूरा चित्र दिखेगा कि इस पन्ने में यहाँ पे ये चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें आप काम करिएगा। तो हम क्या कर रहे हैं, हम ऑनलाइन क्लास लेंगे जिसमें आपको नोट्स बनवाएंगे। नोट्स बनवाएंगे तो आपको जब आप पढ़ेंगे तो आपको मेन मेन पॉइंट आपको दिखाई देगा, जिससे कि आपको परीक्षा के समय कहीं भी इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं होगी डिपार्टमेंट के लिए। तो देखिए इसके लिए ऐसा है कि यहाँ पे आपको एक टेकमिंट ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। सब सर्वप्रथम टेकमिंट ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अब रही बात ये पेमेंट कितना करना पड़ेगा, आप सभी को बताना चाहूँगा एकदम मिनिमम शुल्क लिया जा रहा है, क्योंकि ये सारी प्रक्रियाओं को थोड़ा सा एडजस्ट करने के लिए एकदम मिनिमम शुल्क। प्रथम वैसे तो इसका जो शुल्क है नौ सौ निन्यानवे है, परंतु प्रथम हंड्रेड स्टूडेंट के लिए ये जो है मात्र सेवन नाइन्टी नाइन रुपये में ये आपको मिलेगा। फिलहाल जो इसका प्राइस है हंड्रेड स्टूडेंट के बाद ये वापस से ट्रिपल नाइन हो जाएगा, परंतु अगर अभी से आप हंड्रेड स्टूडेंट अप्लाई करेंगे तो आपको मात्र सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको रजिस्ट्रेशन कराना है। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आपको हमें जो टेकमेंट ऐप है उससे हमें रिक्वेस्ट भेजना है। हम आपका रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेंगे जब आपका पेमेंट रिसीव हो जाएगा, और उसके बाद हमारी क्लास आपको रेगुलर वहाँ उस ऐप में देखने को मिलेगी। और ये सिर्फ वही देख सकेगा जी जो वहाँ इनरोलमेंट में जिन रिक्वेस्ट भेजा और जिनको हमने एक्सेप्ट किया है। तो ये आप ही की सुविधा के अनुसार ये किया जा रहा है ताकि आप डिपार्टमेंट में इतनी सारी योजनाओं को कंपाइल करने में इधर उधर अपना समय मतलब न गंवाएं और एक सही दिशा में, एक सही कार्य में, एक सही दिशा और निर्देश के तहत आप एक स्मार्ट स्टडी कर पाएँ। तो यही एक पूरा अपडेट देना था। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे और मस्त रहे।